नमस्कार बच्चो आज मैं आपको पढ़ाने हो लिए पाठ 11 पढ़ाकु नरेंद्र इसका एक जो भाग है पहले भी पढ़ चके हैं तो नरेंद्र कौन है नरेंद्र किसका नाम है तो नरेंद्र नाम है विवेकानन जी का स्वामी विवेकानन जो हमारे देश के विख्यात मह पुर्शों में से एक हैं उनके बारे में ये जो है पाठ था अब इसमें नरेंद्र का जन भी बताएगे कि नरेंद्र की कब जन हुआ था तो 12 जनरी 1863 में इनका जन हुआ था और इनके पिता जी वेशुनादत कलकत्ता उच्छे नायाले के प्रसिद्ध कभी थे और माता और ये धार्मिक विचारों के महिला थी तो इन्हीं की दोनों लोगों की वजह से जो पिता और माता के जो सदगुण थे वो भी स्वामी विवेकानन्द में आये और उनका भी जो मन है वो जो बुद्धी है उनकी बहुत प्रकर बुद्धी के वो महापुरुश हुए उनक मिसायाद रखते थे उनका जो नियमित रूप से वो क्या करते थे शारीरिक व्यायाम करते थे शरीर उनका बहुत सुडौल और सुंदर थे वो संगीत प्रेमी भी थे उनको जो भी एक बार देखता तो देखता ही रह जाता प्रकर बुद्धी भी और व्यक्तितु के जो प्रतिभा उनके चेरे से जलकती थी यहां तक तो हम लोगोंने पढ़ा था पाट भाग एक में अब इसके आगे की कहानी हम लोग पढ़ते कहानी सुनाने और भाशन कला में नरेंद्र बहुत प्रमेर थे अब चुकि उनको इतनी अच्छी तरह कोई चीज याद हो जाती थ यह जहीं कि जीवन पर्यंत वह उस चीज को नहीं पूलते थे तो जो कहानी सुनते या कोई भी पुस्टक को पढ़ते थे तो उनको आगे उनको जानकारी लेने में आगे पढ़ने में पुस्टक पढ़ने में बड़ा आनन्द आता था और उनको बहुत समय तक वह याद भ बहुत अच्छा था तो बहुत देर तक उस पे वो बोल भी लेते थे तो भाशन भी देते थे बढ़ियां जब अपने सहपाटियों को कहानी सुनाते तो वे मुग धोकर घंटे सुनते अब वो कहानी को एंगतम जो है अपने मन में बिठा लेते और जब कहानी सुनाने का तरी तो बहुत आनंद लेकर ही सुनता था सुनाने का जो इनका तरीका था वो लोगों से बिलकुल अलग था नरेंद्र को पुस्तक पढ़ने का बहुत सौक था जब इस्कूल में थे तब प्रते दिन पुस्तकाले से एक पुस्तक लाया करते थे अब जैसे कि मैंने आप पहले भी आपको बताया कि उनको पुस्तक पढ़ने का बहुत सौकता है तो और विश्यों के बारे में चीजों के बारे में कहानियों के बारे में जादा से जादा जानने की हमेसा उनके अंदर एक जिग्यासा रहते थे तो जिस बच्चे के अंदर जिग्यासा रहेगी तो वो आ भेर हैं idного r littl teak tu set अरे सारा जानकारीयां चाहिए होती ती जग्यासा को कुंसंद करने लोग है तुन को बोस्तो के पढ़ने का इस लिए बहुत ज्यादा शोक था जब इस चूल में थे तब प्रती दिन फुस्त अध Nancy सब जब आपके प्रावर चोट उइन भीते शोटे बखे जाते, और एक ही दिन में पढ़कर उसे लोटा देते हैं, आप समझ सकते की जो बच्चा आप ही लोग पुस्तक ले जाते हैं, तो एक ही दिन में नहीं पड़ पाते हैं, आपको और पुछ बच्चे तो पढ़ भी लेते होंगे बहुत कम होंगी संक्या पर अधिकतर बच्चे क्या करते हैं पुस्तक को किनारे ले गए पुस्तकाले से ले तो बड़े एक सौक से जाते हैं इधर उदर पढ़ी रहती है अगर उसमें चित्र बड़े-बड़े सुन्दर अट्र तब तक वो अटते नहीं थे तो वो पुस्तक को पढ़ते रहते थे और पुस्तक को पूरा पढ़ लेते थे तो वो उठते नहीं थे तो एक ही दिन में पुस्तक खतम हो जाती थी और दूसरे दिन जाकर उसको जमा कर देते थे और दूसरी पुस्तक ले लेते थे एक ही दि में पढ़कर उसे लोटा देते थे आप समझ सकते कि वो जब एक ही दिन में वो किस तरह से लोटाते होंगे एक ही दिन में पढ़ लेते होंगे तभी तो लोटा थे और पुना दूसरी पुस्तक ले आते थे और फिर जा करके क्योंकि उन्हें और जग्या सा अपनी शांत करनी रहती थी कि और में जानकारी चाहिए तो तुरंट दूसरी पुस्तक ले लेते थे जब लगातार कुछ दिनों तक यही क्रम चलता रहा तब पुस्तकाले की अधिकारी को बड़ा आश्यर हुआ अच्छा जो बच्चा रोज जा रहा है रोज पुस्तक बदल रहा तो जो प लकी दिन ले जाता रोज égisen के लेते दूसरी ले जाता है तो उन्हें बड़ा आश्यर हों तो उन्हाने सोचा कि नरेंद। पुस्तक के या केवल पढ़ने के का ढह bilmiyorum करता है उन्हें लगा कि दिखाने के लिए तो नहीं पुस्तक ले जाता कि मैं बहुत पढ़ीस हूँ लोगों कि मैं अपनी चहवी अच्छी बनाने के ले जाता हो और पढ़ता ना हो और दूसरे दिन वापस कर देता है और उसको लगता हो कि टीचर से अध्यापक जो है उनके नजर में अच्छा बनूं ऐसा तो नहीं कर रहा है कि कुछ बच्चे ऐसा भी करने की कोशिश करते हैं तो उने भी उसने भी ऐसा लगा उन्ने क्यों पढ़े उन्हें लोटा देते हो उसने कहा कि उसको बड़ा वो कौतुहल लगा तो उसने उनसे पूचा नरेंद्र से कि क्या तुम्ही पुस्तक ले जाते हो इसको पढ़ते हो कि बिना पढ़े ही हमको वापस कर दे रहे हो रोज ले जा रहे हो रोज ले जा रहे हो मतलब क्या पूरा है तुम्हारा झाल नरेंदर ने कहा मैंने आप कहांसे ली सभी फुस्ट को अच्छी तरह पड़ा हैं आप चाहीं तो मुझे भी पुस्ट को से पुष्ण सकते हैं पुष्ट कोसे को यह पुष्णous football cyclists q कि नरेंद्र तो पढ़ते थे उनको बहुत ज़्यादा जानकारियां लेने का सवक था तो अपनी जिग्या से को शांत करने के पुस्तके पढ़ते थे और अच्छी जानकारियां कहानियां पढ़ने में उनका बहुत ज़्यादा रुची थी तो पढ़ते ही थे उसे जब ऐसा लग रहा है कि मैं पुष्टके सिर्फ दिखाने के लिए ले जा रहा हूं तो आप चाहें तो कोई भी पुष्टक उठाई है जो मैं अभी तक ले गया हूं और उसमें से कुछ भी पूछ सकते हैं कोई भी प्रश्ण कर सकते हैं मैं तुरंत उतर दूँगा अधिकारी ने नरेंद्र की लटाई पुष्टके उठाई और एक प्रष्ट खोल कर प्रश्ण पूछने लगा अब अधिकारी ने क्या किया उसको लगा कि यह जोट तो नहीं मुल रहा कहीं तो उसने भी क्या किया उसने का कि ठीक है तो उसने पूरे जो लोगों एक पूरा एक बनाए रहते copy न, उसमें लिखते हैं रजिस्टर में, के पुस्टर के कौन सी लोट आई हैं, बच्चेने कौन सी लोट आई हैं, तो उसने वही वाली रजिस्टर उठाया, उसमेंसे जो उसनों न वापस करी थी, पढ़ के पुस्टर, उसको check किया, और उसमें से कोई एक बुक उतार ली और उसमें कोई प्रष्ट बीच का खोल लिया पना खोल लिया और उसमें थोड़ा अपने आपड़ा और प्रष्ण बना करके तुरंत जो है नरेंद्र से पूछा नरेंद्र से पूछन लगा और नरेंद्र ने उनके सभी प्रष्णों क सही सही उत्तर दे दिया अपनी इसी आदत के कारण देश भ्रमण करते हुए उन्होंने भारतिये संस्कृति धर्म दर्शन तथा वद वेद उपनिष्टों का गहन अदन अब उनकी पढ़ने की जो इतनी आदत थी उसके कारण उनको इतनी सारी जानकारियां विश्व की मिल नहीं थी जिसके आदत इसी अच्छी आदत के कारण उन्होंने देश भ्रमण करते हुए उन्होंने उन्हों चीजों को देखने का भी कौतुवल जागी जब पूस्तर क्यों आप पढ़ लेंगे वहां पर यह यहां पर ऐसा है ऐसा होता है तो आपको आप वो चीज अपने सामने से देखने का मन भी करेगा तो वो देश भ्रमण भी करते थे उन्होंने भारतिय संस्कृति को उन्होंने पूरे देश में घूमे और उन चीजों की जानकारी लिए और सामने से उनको प्रतिक्ष दर्शन किया तो उनको हर प्रकार की संस्कृति अपने भारतिय संस्क यह संस्कृती बहुत बढ़ी और त सुन्दर संस्कृती जो वार्तियस इसके बारे में जानकारी फिर्द्रम के बारे में जानकारी भर्यां का दर्शन उच्टा कोई कैसा है यह जेंव वेद और उपनिश्यद आई उनको भी फुस्तो को माद्यम से उनने गहन उसका खूब गहराई से अध्यान किया खुब अच्छी तरह उन्हें पुस्तकों को पड़ा कश्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक पूरे भारत को निकट से देखा देश में फैली गरीबी को देख कर वे बिचली थो अब यह उन्होंने जब इन सब का गहन अध्यान किया तो उन्हें पूरे